आप अगर लोन लेने का प्लान बना रहे हैं और आपकी सैलरी पैंतीस हजार रुपए है तो आपको छह लाख रुपए तक का लोन एक बैंक से मिल जाएगा। छह लाख की EMI कितनी होगी आपको पता होना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि छह लाख रुपए का अगर लोन लेने का प्लान कर रहे हैं और आपको छह लाख का लोन लेना है एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए, चार साल के लिए या पांच साल के लिए, तो आपकी EMI कितनी बनेगी। वीडियो को अंत तक देखिएगा और उससे पहले एक लाख से लेके पांच लाख तक की आपको EMI का कैलकुलेशन नहीं मालूम है तो उसके लिए हमने जो प्लेलिस्ट बना रखा है, इस प्लेलिस्ट में जाके आप अपने लोन को सिलेक्ट करिए कि आपने कितना लोन लेना है या ले रखा है और उस वीडियो की कैलकुलेशन को देख लीजिए। हमने 12 परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट रखा है जो कि ऊपर नीचे हो जाता है। आपको एग्जैक्ट अगर कैलकुलेशन चाहिए कि आपके लोन का EMI कितना बनेगा तो आप हमसे सलाह मशवरा करके EMI के बारे में पता कर सकते हैं। ये जो व्हाट्सअप नंबर आ रहा है यहाँ आइए, हमारी टीम आपको बताएगी कि आपके लोन का EMI कितना बनेगा, पेपर क्या लगेगा, कैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट कम करा सकते हैं और कैसे घर बैठे लोन ले सकते हैं। मैं हूं अब्दुल और आप देख रहे हैं। दोस्तों स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। टॉपिक जो है आपके लिए कि 6 लाख रुपए का लोन एक साल से 5 साल तक के लिए लेते हैं तो आपकी EMI कितनी बनेगी। दोस्तों लोग लोन क्यों लेते हैं? अगर आप लोन लेने का प्लान बना रहे हैं तो लोन आप क्यों ले रहे हैं? अगर आपके घर में कोई इमरजेंसी आ गई है या आपके घर को रेनोवेट करना है, आपकी शादी होने वाली, आप कहीं घूमने फिरने का प्लान बना रहे हैं, तो अगर आपके पास लिक्विड फंड की कमी हो गई, यानी कि आपके पास पैसे खत्म हो गए, तो आप किसी से उधार मांगने से, किसी के पास हाथ फैलाने से अच्छा है कि आप बिजनेसमैन हैं तो अपने बिजनेस के बिहाफ पे, और अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो अपने सैलरीड के बिहाफ पे लोन को ले सकते हैं। लोन आपको बैंक 3 से 4 घंटे से लेकर 24 घंटे के अंदर में आपके अकाउंट में डिसबर्सल कर देता है, अगर आपका सिबिल अच्छा होता है और आपके पेपर पूरे होते हैं। एक लोन में पेपर क्या-क्या लगता है और लोन का जो रूप होता है वो बिजनेस लोन है या personal loan है, उसकी इंफॉर्मेशन भी आपको होनी चाहिए। उसमें कुछ टर्म्स होते हैं कि भाई गैप इंटरेस्ट क्या होता है, प्रोसेसिंग फीस क्या होती है, इंश्योरेंस क्या होता है, इसकी भी इंफॉर्मेशन आपको होनी जरूरी है। तो इस लिंक पे क्लिक करके आपको पूरी सीरीज के बारे में पता चल जाएगा और वहां पे जाके आप इन सारी चीजों को क्लियर कर सकते हैं। तो फटाफट हम लोग ले लेते हैं दोस्तों, 6 लाख रुपए का अमाउंट ले ले फटाफट दोस्तों। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो हम लगा रहे हैं 12% का और हमारा टेन्योर जो रखा है 1 साल का। तो यहाँ पे आपकी जो EMI बनेगी तिरपन हजार तीन सौ नौ रुपए होगा, छह लाख रुपए आपका प्रिंसिपल होगा, उनतालीस हजार सात सौ ग्यारह रुपए आपका जो है इंटरेस्ट बनेगा और छह लाख उनतालीस हजार सात सौ ग्यारह रुपए बैंक को एक साल में आपको पे करना पड़ेगा। ये एक साल की EMI है, आपने 12% पे लिया है छह लाख रुपए का लोन। फटाफट हम लोग टाइम चेंज करते हैं, हमने टाइम रख दिया दोस्तों दो साल का अमाउंट है हमारा छह लाख रुपए, रेट ऑफ़ इंटरेस्ट है बारह परसेंट। तो हमारी जो EMI कैलकुलेशन बनी है वो अट्ठाईस हज़ार दो सौ चौवालीस रुपये है। छह लाख हमारा प्रिंसिपल है, सतहत्तर हज़ार आठ सौ अट्ठावन रुपये हमारा इंटरेस्ट है और छह लाख सतहत्तर हज़ार आठ सौ अट्ठावन रुपये हमारा टोटल जाएगा EMI का, ठीक है ना। आप समझ गए होंगे कि टोटल रीपेमेंट है छह लाख सतहत्तर हज़ार आठ सौ अट्ठावन रुपये होगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे आपका टाइम बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे EMI आपकी घटती जा रही है, लेकिन इंटरेस्ट आपका जो है ना बढ़ता हुआ जा रहा है। फटाफट हम तीन साल का लेते हैं, छह लाख का बारह परसेंट पे तीन साल के लिए हमारी जो EMI बनी है उन्नीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये है। हमारा छह लाख रुपए का प्रिंसिपल है, अभी भी इंटरेस्ट जो हमारा एक लाख सत्रह हजार चार सौ उनतीस रुपये हो गया और टोटल हमारी रिपेमेंट सात लाख सत्रह हजार चार सौ उनतीस रुपए हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो अप एंड डाउन हो रहा है ये आप पे डिपेंड करता है कि आपकी इनकम कैसी है, आपका फिक्स ऑब्लिगेशन इनकम रेशियो कैसा है। आपकी इनकम अगर अच्छी है, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार, एक लाख, दो लाख रुपए है, तो आप शॉर्ट टर्म के लिए लोन लेके अपने इंटरेस्ट को बचा सकते हैं। लेकिन अगर आपकी इनकम कम है, तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार, चालीस हज़ार, आपको ज़्यादा लोन चाहिए तो फिर आपको लॉन्ग टर्म के लिए ही लोन लेना चाहिए, जो कि मैंने अभी तक आपको तीन साल का बता दिया है। फटाफट हम चार साल के लिए लेते हैं दोस्तों। चार साल में अगर आप छह लाख रुपए बारह परसेंट पे लेते हैं तो आपकी EMI बनेगी पंद्रह हजार आठ सौ रुपए, छह लाख रुपए आपका प्रिंसिपल होगा, एक लाख अट्ठावन हजार चार सौ चौदह रुपए आपका इंटरेस्ट लगेगा और सात लाख अट्ठावन हजार चार सौ चौदह आपको टोटल पेमेंट करना है। लास्ट हम कैलकुलेशन ले लेते हैं दोस्तों, छह लाख रुपए का बारह परसेंट में पांच साल के लिए तो हमारी EMI बनेगी तेरह हजार तीन सौ छियालीस रुपए छियासठ पैसे। छह लाख का हमारा प्रिंसिपल है, दो लाख आठ सौ रुपए हमारा इंटरेस्ट लगेगा और टोटल आठ लाख आठ सौ रुपए हमें बैंक को देना होगा। तो ये एक से लेके पांच साल तक का आपको कैलकुलेशन बताया छह लाख रुपए का बारह परसेंट पे आपको एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पांच लाख, दस लाख, बीस लाख, पचास लाख रुपए तक का लोन लेना है। आपकी कितनी इनकम है, आप बिजनेसमैन है या सैलरीड पर्सन है, आपने पहले लोन कितना ले रखा है, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ले रखा है, ये सारी इंफॉर्मेशन अगर आप हमें प्रोवाइड करेंगे तो हो सकता है आपने जो महंगे रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन ले रखा है उसको सस्ता करा दे और आपको दो चार तरीके बता दे कि कैसे आपका ही लोन आपको कम ब्याज पे पड़ जाए अगर पुराना है तो। और नया लोन लेना है तो हम उसमें भी आपको बताएंगे कि कैसे आप घर बैठे आसानी से लोन ले सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या, कुछ नहीं करना है, जो व्हाट्सअप नंबर आ रहा है आइए आप अपने इनकम को बताइए, हमारी टीम कुछ सवाल पूछेगी उसका जवाब दीजिए और घर बैठे लोन करवाने का तरीका सीखिए। वीडियो अच्छी लगी तो कर दीजिए दोस्तों के साथ शेयर, जिसको लोन लेना है कमेंट्स करना नहीं भूलिएगा, वीडियो को लाइक भी करिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना नहीं भूलिएगा। Facebook पे वीडियो को देख रहे हैं तो फॉलो करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जाने से पहले एक बात बता दूं, लोन लेने से पहले लोन लेने की तैयारी की जाती है, क्योंकि लोन लेने के बाद वो दो तरीके से यूज हो सकता है, या तो गुड लोन या बैड लोन। आप नहीं चाहेंगे कि आपका लोन बैड लोन हो। सी यू.